Hello everyone, welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ नेटसर्फ के एक और प्रोडक्ट का रिव्यू। तो ये है herbs and more vitamin therapy professional face scrub, exfoliates and lightens this skin. इसमें है विटामिन बी थ्री एंड ई और मेरे पास जो वेरिएंट है वो है गुआवा। तो आप देख सकते हैं इस तरह की ट्यूब पैकेजिंग में आता है ये। इसकी अगर हम प्राइस की बात करें तो ये है टू ट्वेंटी रुपीज़ का। हंड्रेड ग्राम इसकी प्रोडक्ट क्वांटिटी मिलती है हमें, दो साल की शेल्फ लाइफ के साथ आता है ये। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी सारी डिटेल्स वगैरह दी हुई है। The gentle face scrub comes with the goodness of vitamin B three, vitamin E and guava extract. It improves the blood circulation of the facial skin while exfoliating it, improves complexion, prevents earlier aging, avoids acne. यहाँ पर इंग्रेडिएंट्स वगैरह भी मेंशन किए गए हैं, आप चाहो तो चेक कर सकते हो। और इसे इस्तेमाल कैसे करना है वो भी इस पर दिया हुआ है। Take a dab of face scrub, massage gently all over your face and neck for 10 to 8 minutes. In case of contact with eyes, rinse immediately. Suitable for all skin type. तो ये सब कुछ इस पर मेंशन किया गया है। ये फेस स्क्रब मैंने इस्तेमाल किया है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। जो लोग नेटसर्फ के प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करते होंगे वो जानते होंगे, थोड़े से एक्सपेंसिव होते हैं इनके प्रोडक्ट्स, पर सच में बिल्कुल वर्थ है। ये फेस स्क्रब भी बहुत अच्छा है। अगर आप कोई केमिकल फ्री प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करना चाहते हो तो आप बिल्कुल इसे ट्राई कर सकते हो। इसकी अगर हम कंसिस्टेंसी की बात करें तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का है ये, कुछ इस तरह के पार्टिकल्स हैं इसमें। ये बिल्कुल छोटे छोटे से हैं, तो ये ना आपकी स्किन पर बिल्कुल भी हार्श नहीं होगी, बहुत ही छोटे छोटे से हैं ये, आप देख सकते हैं। और ना इसकी फ्रेग्रेंस भी बिल्कुल ना के बराबर है। जो लोग स्ट्रॉन्ग फ्रेग्रेंस वाले प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करना पसंद नहीं करते उनके लिए भी ये बहुत ही अच्छा है। और जो स्क्रबिंग है वो हमें कम से कम वीक में दो मरतबा तो करनी ही चाहिए, क्योंकि जितनी भी हमारी डेड स्किन होती है वो स्क्रबिंग की वजह से निकल जाती है और जो हमारी नई स्किन है वो ग्लो करती है। अगर आप स्किन केयर रूटीन सही से फॉलो नहीं करोगे तो आपकी स्किन में वो ग्लो, वो निखार नहीं आएगा। आप अगर दो बार वीक में स्क्रबिंग कर लोगे ना तो आपकी स्किन बहुत ही अच्छी हो जाएगी, एक ग्लो आएगा आपकी स्किन में। और मुझे ये फेस स्क्रब भी काफ़ी पसंद आया क्योंकि इसकी फ्रेग्रेंस भी बहुत ही माइल्ड सी है। जो लोग स्ट्रॉन्ग फ्रेग्रेंस वाले प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करना पसंद नहीं करते उनके लिए भी ये फेस स्क्रब बहुत ही अच्छा है। ये आपकी स्किन को एक्सफोलिएट करेगा, आपकी स्किन टोन को लाइट करेगा। वीक में अगर आप दो बार इसे इस्तेमाल करोगे ना तो आपकी स्किन बहुत ही अच्छी हो जाएगी। दिन पर दिन आपको अपनी स्किन में फ़र्क दिखाई देगा। इसके जो स्क्रबिंग पार्टिकल्स है वो भी बहुत ही छोटे छोटे से है, आपकी स्किन को डैमेज वगैरह बिल्कुल नहीं करेगी। वैसे तो ये सभी स्किन टाइप के लिए सूटेबल है, पर अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आप अगर स्क्रबिंग करते हो तभी आप इसे इस्तेमाल करें, वरना हो सकता है कि आपकी स्किन पर इससे हल्के हल्के रैशेज जैसे पड़ जाए। वैसे होगा तो नहीं, पर बहुत ज़्यादा जिनकी पतली स्किन होती है ना तो उनको स्क्रबिंग सूट नहीं होती। तो अगर आप स्क्रबिंग करते हो, आपको आदत है, तभी आप इसे इस्तेमाल करें। वैसे ये सभी स्किन टाइप पर चलेगा, ऐसे कुछ प्रॉब्लम तो नहीं होगी, पर फिर भी अगर आप ध्यान रखोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और आप जब भी स्क्रबिंग करें ना तो हल्के हाथों से ही करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा अगर आप रगड़ोगे अपने फेस पर तो आपकी स्किन डैमेज भी हो सकती है। हल्के हल्के हाथों से आपको इसे मसाज करना है। पहले आप अपने फेस को गीला कर ले, उसके बाद कुछ मिनटों तक मसाज कीजिए। उसके बाद आप नॉर्मल वाटर से ही अपना फेस वॉश कर लें। बहुत ज़्यादा आपको नहीं रगड़ना है, वरना आपकी स्किन जो है वो डैमेज हो सकती है। और बार बार भी आप स्क्रबिंग ना करें। कुछ लोग बोलते हैं कि डेली भी स्क्रबिंग आप कर सकते हो। डेली स्क्रबिंग मैं तो आपको बिल्कुल भी रेकमेंड नहीं करूँगी। अगर आपको करना ही है तो आप वीक में दो मरतबा कर सकते हो और अगर वीक में एक बार करोगे तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि बार बार स्क्रबिंग करने से आपकी जो नई स्किन आती है तो उसको भी आप डैमेज कर सकते हो। तो आप इस बात का ध्यान रखकर ही स्क्रब जो है वो इस्तेमाल करें। मार्केट में वैसे तो काफ़ी सारे अलग अलग ब्रांड्स के स्क्रब अवेलेबल है, पर जो herbs and more के प्रोडक्ट्स होते हैं ना, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं, इफ़ेक्टिव होते हैं। मुझे तो काफ़ी पसंद आते हैं इनके प्रोडक्ट्स। इनके मैंने बहुत सारे प्रोडक्ट्स इस्तेमाल किए हैं, बहुत ही अच्छे होते हैं। थोड़े से मुझे महंगे लगते हैं ये, पर ऑनलाइन इन पर कुछ ना कुछ डिस्काउंट वगैरह मिल ही जाता है। नेटसर्फ के कुछ प्रोडक्ट्स ऑनलाइन अवेलेबल है, आप चाहो तो चेक कर सकते हो। I don't know scrub है कि नहीं, पर इनके प्रोडक्ट्स ऑनलाइन भी अवेलेबल है, मैंने देखा था। अगर आप अच्छी क्वालिटी का कोई स्क्रब ढूंढ रहे हो तो this is the best option, आप इसको ज़रूर ट्राई करके देखिए। आप बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं करोगे इसे परचेज़ करने के बाद। मुझे ये स्क्रब बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। पैकेजिंग वाइज भी काफ़ी अच्छा है, ट्रैवलिंग के हिसाब से भी बिल्कुल परफेक्ट है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। तो ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आप और भी किसी प्रोडक्ट का रिव्यू देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपके साथ जल्दी से जल्दी उस प्रोडक्ट का रिव्यू शेयर करूँगी। आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये था मेरा आज का वीडियो। I hope कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। आप मेरे चैनल पर और भी बहुत सारे ब्यूटी प्रोडक्ट्स के रिव्यूज़ देख सकते हैं। Thank you so much for watching.